तो hello friends अज हम बात करने वाले जो हमारे पास mobile phone है Infinix Hot 35G mobile phone और आज हम बात करेंगे हमारा जो यह phone है इसके अंदर आ गया है new update तो इसके update के बारे में करेंगे बात कैसा क्या है यह update तो फट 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 चलते हैं update की हो तो friends फटाफट कर लेते हैं phone को active, phone को active करने का धमें आ जाना है setting के option में friends फटाफट हम आ जाते हैं setting के option में, setting के option में आने के बाद हमें जो सब से नीचे option दिखाई देहा system का, इसके अंदर आ जाना है system के option में आने बाद आपको जो है number 4 पर मिल जायाएगा system update का option तो मैं फटाफट क्लिक कर देता हूं system update के option पर, system update के option पर click करने के बाद जो नीचे हमें पहला option दिखाए देगा online update, तो हम फटाफट की जो online update का section है इस पर कर देता हूं मैं click, तो मैंने कर दिया online update पर click, उसके अदम फटाग से continue पर कर देते हैं click, मैंने देख सकते continue पर click कर इसके जो यह update है यह आ चुका है 1.07 GB का हमारा जो update है, तो इस update के अंदर क्या-क्या है वो हम बात करेंगे सबसे उपर लिखा हुआ है, आपका phone 50% charge होना चाहिए, अपडेट करते टाइम जो आपका Infinix or 30 phone है, ठीकिन तब यह update आगे बढ़ेगा, इसके बाद अपडेट में आपको मिल जाता है, October 2023 का security picture मिल जाता है, और आपको second number में मिल जाता है, add to magic ring, convertant access, ठीकिन notification, leave current screen, उसके अप्टिमाइज हो जाएगा, आपके जो system में stable हो जाएगा, performance आपके fix हो जाएगी, issues वगेरा, और बाकी अगर और भी कुछ आपको जानकारी चाहिए, या फिर कुछ भी दिक्कत हो, तो आप जो visit है, x club, इस पर जाके feedback वगेरा, जो आप कर सकते हैं, बाकी नीचे आप देख सकते हैं, आपको दिखाई दे रहा होगा, जो आपका update का size है, वो दिखाई दे रहा है, 1.07 GB का आपका update है, इसके जो नीचे आपको option मिल जाता है, resume का, तो resume के option पे मैं फटाफट कर देता हूँ, click, click करने का आपको जो है, user, use mobile, या wifi, तो हम mobile से करने वाले हैं, update, और मैं फटाफट, use mobile पे कर दूँगा, click, तो मैं use mobile पे कर दूँगा, click, और हमारा जो update है, वो active हो जाएगा, उपर आप देख सकते है, installing, update, और हमारा जो update है, वो उसकी जो process से वो active हो जाएगी, तो फटाफट इसको कर लेते हैं, download, फिर install की process active करते हैं, तो फटाफट मैं वीडियो को थोड़ा सा skip कर देता हूँ, और थोड़ी दिर बाद हमारा जैसे या update डाउनलोड जाएगा, उसके बाद हम देख लेंगे, कि हमारा जो update है, वो कैसा क्या है, आ पर क्लिक कर दिया था, तो हमारा जो restart होना active हो गया है, तो जो restart है, ये लगबग हमारा restart हो चुआ है complete, करीब एकाद मिनिट हमें लगा था, इसकी जो process है, वो complete करने में थोड़ा सो time उसने लिया था, तो फटा-फटा हम password वगेरा डाल के, और हमारे phone को थोड़ा सा active होने द आपके पास आया है कि नहीं आया है अपडेट, ये भी हमें comment box में comment करके बता है, ये बाकि आप देख सकते हैं, इसका मैंने camera दिखा दिया, बाकि इसका play store वगेरा इसमें कोई issues नहीं आया है, ये भी properly work कर रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं, उपर show भी कर चुका है, software update, यानि आपका जो system में वो update हो चुका है, तो हमें ok पे कर देना है, click, ok पे click करने के बाद, हमारा जो update है, वो complete हो चुका है, जैसा कि अभी आप देख सकते हैं, मैं वापस चले जाता हूँ, phone के अंदर, system के अंदर चले जाता हूँ, system के अंदर जो आपको update का section मिल जाता है, वापस उसके अंदर चले जाता हूँ, online के अंदर चले जाता हूँ, ठीक हैं, continue करके और आप देख सकते हमारा जो system में वो updated है, तो हमारा जो phone है update है, आपको कैसा लगाई है update, वो हमें comment box में comment करके बताईएगा, धन्यवाद, तो hello friends, तो ये वीडियो कैसी लगी आपको हमे comment box में comment करके बताईएगा, बाकि ऐसी और interesting वीडियो के लिए हमारे चैनल से जुड़ जाएए, वीडियो को कर लीजे, like चैनल को कर लीजे, subscribe, बाकि मिलते हम next वीडियो में किसी और topic के साथ, तब तक के लिए, जय हिन, जय भारत, भारत मता की जय! झाल झाल झाल